उट को रेगिस्तान के जहाज के नाम से विख्यात किया जाता है क्योंकि उट रेगिस्तान की रेट पर बेहदा आराम से चल सकते हैं और वो पानी के बीना भी कई दिन तक आसानी से गुजारा कर सकते हैं उटो की एक प्रजाती खाराई ऐसी प्रजाती है जो समुद्र में तenda के लिए माहीर है खाराई उट सबता में एक बार समुद्र को तेर कर मैंगरूप पेड़ो वाले टापूप पर पहुचते हैं जहां ये उट इन पेड़ों की पत्तियों को जम कर खाते हैं ये उट अपने रखवालों के साथ समदर में 10 किलोमीटर की दूरी को तैर कर गुजरात के कच्छ जिले में हाडी के साथ लगते टापूर पर पहुशते हैं मैंग्रों के पेड इन उटों के मुख्या आहार होते हैं